मैं तो उनको डेली सुबह ये सबग देती हूँ कि बेटा दो पैसा तुमें कम मिलेगा चलेगा लेकिन तुम अपने करतव एक से कभी भी बेमानी नहीं करना कोई भी पेशन्ट है कोई गरीब मजबूर आता है तो तुम उसको उस तरह से हल्प करो मेरे डेली उसको एडवाइस यही होती ही सुबह सुबह जब वो क्लीनिक के लिए निकलता है तो मैं डेली उसको यही कहती हूँ कि बेटा अपने काम को पहले ध्यान दो फोकस दो अपने इलाज को ट्रीटमेंट को फर्स्ट प्रिफरेंस दो और तुम्हें दो पैसा कम मिलेगा चलेगा लेकि अभी पैसे की तरफ नहीं देखना है तुम्हारा जो काम हो उसमें वो खुश हो के जाए यही तुमारी उपलग दी है आप अपनी खुशी को किस तरह से वर्स में बयान करना चाहें कि किती खुशी यह बेटी की काम्यान है मैडम खुशी तो बहुत है क्योंकि हर माबाप का यही लक्ष होता है कि उसका उसकी संत्रती आगे बढ़े परिवार के लिए आगे बढ़े देश के लिए आगे बढ़े समाज के लिए आगे बढ़े अच्छा कारे करें यस प्राप्त करें और जो अच्छा कारे करता जाएगा समाज के लिए उसी क्याधार पर इनकी तरक्की हर व्यक्ति की तरक्की समाजी में कितना उनका योगद बेता तो जुनून है, उसमें जुनून है, जो चीज वो ठान लेता है, उसको एचीव करना है, भले उसको अपना करता पर करेगा, हाड़ वर्क करेगा, एचीव करेगा, बाकी इस्वर की कृपा है, और बहुत सारे कम्पिशन्स है मार्केट में, तो उन सब को ध्यान में इस फिल्ड में तो मैं नहीं हूँ, अब अधिकल फिल्ड में, लेकिन लाइफ का एक्स्पिरेंस है, लाइफ के एक्स्पिरेंस के बेस्ट पर जो भी उचीट लगता है, मैं इनको एडवाइस करता हूँ, बट नाथ पोसीबल, यहास तो थिंक ओवर, एंदेंड आप लोगों की आप लोग चाहते थे कि मेरा बेटर डॉक्टरी बने, नहीं खुच से बने, मैं तो सिविल इंजिनियर हूँ, और मैं तो चाहता था कि बेटा मेरा सिविल इंजिनियर बने, आपने एक्स्पिरेंस उसको सेर करके और आगे बढ़ा सकूँ, लेकिन बेटे क की च्वाइस डाक्टर बनने की थी, तो हमने उसमें आफ्सक्शन कहीं नहीं, रुकावर कहीं नहीं पैदा किया, और जो हमारा कर्तब्य था, आगे बढ़ाने के लिए, हमने पुरा साहयोग दिया, और उस मिल में वो आगे अपने बस्ते गए, और हमारा जो योगदान होन हमारा जीए था, हर स्टेज पे हम जो कर सकते थे, हमने करने की कोशिस की, बाकी इस्वर की क्रिपा है, और जो यहां तक पहुचाया है, और आगे भी लेके जाएंगे